हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों आप देख रहे हैं आपी का आपना प्यारे विद पिस येट्यूब चैनल और मैं आपका साथ ही आपका दोस्तों प्रिवार पहचान पत्रे यानि फैमली आइडी की साइट परेके बड़ी समझ्या देखने को मिल रही है जिस्टे जिसक deactivated दिखती है तो चली दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आप जिसे बड़ी समस्या समझ रहे हैं या समझ रहे हैं कि आपकी ID deactivate हो चुकी है तो दोस्तों आप गल्ज सोच रहे हैं तो चली दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और इस समस्या का समाधान आपको बता यानि आपके पास प्रिवार पहचान पत्र की operator ID है और अपनी operator ID को यहाँ पर fill करके ID password डाल कर जब आप capture डाल कर login करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलता है Your account is deactivated और अगर आप CPLO हैं तो निच्छे आपको लिखा हुआ मिलता है CPLO और उपर same to same आपको deactivated लिखा हुआ दिखाई देता है तो दोस्तो आपको चिंता बिलकुल भी नहीं करनी है कि आपकी जो ID है वो deactivate हो चुकी है दोस्तो सभी ID में ही यह समस्या आई है कि दोस्तो सभी ID के जो password हैं वो अब काम नहीं करेंगे सभी को अपना नया password बनाना होगा नया password create करना होगा दोस्तो आपको क्या करना है आपको forget password वाले option पर click करना है अपनी email ID फिल करनी है cup check out फिल करना है submit करना है जो आपकी email ID है उस पर एक link send किया जाएगा password change करनी के लिए उस पर आपको click करना है अपना new password आपको fill करना है एक बार आपको password फिल करना है फिर confirm करना है submit कर देना है आपका password change हो जाएगा फिर आपको अपना username यानि अपनी email ID डालनी है नया password डालना है capture code डालना है और अपनी ID को login कर लेना है बस इतनी सी बात थी आप चिंता कर रहे थे कि आपकी जो ID है वो deactivated हो चुकी है अब आप क्या करेंगे कैसे आपकी ID चालू होगी तो दोस्ता ऐसा कुछ नहीं है आपकी ID deactivate नहीं हुई है बलकि आपकी ID का जो password था वो अब काम नहीं कर रहा है उसके लिए आपको अब नया password create करना होगा जैसे ही password create होगा आपकी जो ID है वो नया password थे login हो जाएगी और कोई समस्या आपको देखने को नहीं मिलेगी फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप comment box में comment कर सकते हैं मैं आपकी समस्या का समाधान करने की पूरी कोसिस करूँगा वीडियो में कोई कमी लगी हो तुसके लिमें दिल से माफी चाहता हूँ आगे से आपको और भी अथी और पहेतरीन वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तों कर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को मिस नहीं हो तो दन्यवाद दोस्तों जेहिंज बार्त जेहरियान जेजवान जेक्सन धन्यवाद मेरे प्यारी दोस्तों